मोबाइल में आपके पास जो गूगल क्रोम है उसको ओपन करना है और सर्च बॉक्स में जाना है, उसमें लिखना है इनकम टैक्स 2.0 लॉगिन और उसके बाद जो कोने में थ्री डॉट्स आपको दिखाई दे रहे हैं उस पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट करके जो ऑप्शन है उस पर टिक मार्क कर देना है और उसके बाद आपको इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करके जो दिख रहा है उस पर आपको क्लिक करके साइट को ओपन कर लेना है। आपको जो लेफ्ट साइड में जूम करना है और जूम करने के बाद एक आइकॉन बना दिखाई दे रहा है, इस आइकॉन पे आपको क्लिक करेंगे तो आपके पास जूम इन करने के बाद दो ऑप्शन आता है, रजिस्टर्ड और लॉगिन। अगर आपने अभी तक इनकम टैक्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको अभी वीडियो के आई बटन में वीडियो मिल जाएगी, आप अपने मोबाइल से कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं वो वीडियो मैंने बनाया हुआ है, जाके आप इनकम टैक्स पोर्टल पर मोबाइल से रजिस्ट्रेशन करना सीख सकते हैं उस वीडियो पर जाकर। तो इसके बाद मैं जस्ट लॉगिन कर देता हूं क्योंकि मैंने पहले रजिस्ट्रेशन किया हुआ है। फर्स्ट आपको इसमें अपना यूजर आईडी डालना है। यूजर आईडी हमेशा पैन कार्ड होता है या आधार नंबर होता है। अगर आपने जब रजिस्ट्रेशन किया है तो कुछ और यूजर आईडी बनाया है तो आप वो भी कर सकते हैं। मैं, मेरा पैन कार्ड है यूजर आईडी, तो मैं पैन कार्ड से इसको लॉगिन कर लेता हूँ। आपके सामने लॉगिन हो गया है और फ्रेंड्स इसमें मैंने बैंक सबसे पहले चेक करना है, आपको बैंक आपने अपडेट किया हुआ है या नहीं। इसमें बैंक अपडेट है और टिक मार्क भी है, तो अब मैं ITR भर सकता हूँ। अगर आपका कोई टीडीएस कटा हुआ है उसके रिफंड के लिए आपको बैंक अपडेट करना कंपलसरी है। तो मैं वापस डैशबोर्ड पे क्लिक करता हूँ और मैं अपना टीडीएस इसमें देख लेता हूँ। मोबाइल में ओपन होने के बाद मैंने इनका टीडीएस देखा हुआ है। ये टीडीएस आपके सामने जो ओपन हो रहा है असेसमेंट ईयर 21-22 का चौदह सौ चालीस रुपये इनका टीडीएस है। हमें अब फाइल नाउ पे क्लिक करना है। अब आपको मैं बताता हूं कि आपको इसमें कौन सी ITR भरनी है। सबसे पहले तो असेसमेंट ईयर जो अभी चल रहा है लास्ट फाइनेंशियल ईयर, उसी को इस करंट, करंट जो फाइनेंशियल ईयर है वो उसका असेसमेंट ईयर होता है। पे क्लिक करके कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और स्टार्ट ई फाइलिंग पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल पे क्लिक करना है। इसके बाद अब ITR की इसमें चार कैटेगरी आ रही हैं। अब मैं आपको बताता हूं इनका हमको itr 4 भरेंगे क्योंकि इनकी ऑनलाइन कंसल्टेंट, कंसल्टेंट मतलब ये एक ऑनलाइन फीलिंग या ई मित्रा टाइप में इनका एक शॉप है और उसी पे ये कोई बुक मेंटेन नहीं करते हैं और इन्होंने अपनी इनकम मुझे बताई हुई है, उसी इनकम से हम इनका इनकम टैक्स भरेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इनकी itr 4 भरेंगे क्योंकि यह अपनी बुक्स मेंटेन नहीं करते हैं। तो itr 4 उन लोगों के लिए होती है जो कोई बुक मेंटेन नहीं करता है, वो अपनी टोटल टर्नओवर की 50% अपनी इनकम दिखाकर टैक्स भर सकता है। प्रोसेस विथ itr 4 पे क्लिक करेंगे। फोन से ही भरना सिखा रहा हूं मैं।
और उसके बाद आपको लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको जाना है अदर्स पे। इनमें से आपका कोई भी रीजन नहीं है, आप लिमिट भी एक्सटेंड नहीं कर रहे हो। उसके अलावा आपके पास कोई आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल भी एक करोड़ का आपका कोई ट्रांजेक्शन भी नहीं हुआ है प्रीवियस ईयर में, कुछ आपका ऐसा कुछ भी नहीं है तो आप अदर्स पे कर सकते हो। इसके अलावा कोई भी कंडीशन के आप एप्लीकेबल होते हैं तो आप वो भी कर सकते हो। तो मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद अब आपके पास कितने ऑप्शन हैं आप इसको डिटेल से समझ लीजिए कि फर्स्ट आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालनी है, उसके बाद टोटल इनकम डालनी है, फिर आपको डिस्क्लोजर एग्जेम्प्ट इनकम है वो डालनी है, टोटल डिडक्शन डालना है, टैक्स पेड डालना है, टोटल टैक्स लाइबिलिटी डालनी है। मैं आपको वन बाई वन समझाऊंगा और आप आसानी से इसे आप अपनी ITR फाइल कर पाओगे इस वीडियो की मदद से। चलते हैं, अब मैं स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करनी है, तो पर्सनल इंफॉर्मेशन पे आपको क्लिक कर देता हूं। मैं रिटर्न है जो मोबाइल से ही भर रहा हूं, आप आसानी से भर पाओगे। एड्रेस वगैरह सब कुछ सही है। तो आपको सबसे पहले नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट भरना है और इसमें मैं डाल देता हूं अदर्स, और उसके बाद आपको कोई भी कंडीशन नहीं लेनी है और नो। ये जो वन वन फाइव बी एस सी एक न्यू स्कीम आई थी गवर्नमेंट की, उस स्कीम में जब आप प्रवेश कर सकते हो जब आपने इसका फॉर्म भरा है। वो फॉर्म का वीडियो मैं अभी आगे बनाऊंगा कि आप इस स्कीम में कैसे जा सकते हो। इस स्कीम में आपको कोई भी डिडक्शन लेने की जरूरत नहीं है। जो ये ITR है वो ढाई लाख से कम इनकी इनकम है, टर्नओवर ढाई लाख से ज़्यादा है लेकिन इनकम इनकी ढाई लाख से कम है, इसीलिए इनको कोई भी डिडक्शन नहीं लेंगे। इसीलिए यह ITR में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच मिनट के अंदर अंदर ये फाइल कर देंगे। थोड़ा मैं डिटेल से बता रहा हूँ तो हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए, लेकिन आप जब अपनी खुद फाइल करने लगोगे तो आप पाँच मिनट में फाइल कर लोगे। और उसके अलावा आप अपनी रिटर्न को खुद भर रहे हो या किसी से भरवा रहे हो, तो खुद भर रहे हो तो आपको इसमें आपको नो डालना है। अगर आप किसी से भर किसी और की भर रहे हो तो यस डाल सकते हो, उसमें आपको पैन कार्ड नंबर डालना पड़ेगा। तो आप इसमें नो ही रहने देना, मेरा आपको यही सलाह है। और आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट पे टिक कर देना है, जो टीडीएस कटा है वो रिफंड आपको इस बैंक अकाउंट में आ जाएगा। और आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। पहला आपका ऑप्शन हो गया, उसके बाद टोटल इनकम का ऑप्शन है और इसके बाद ये जो है ये सैलरी एग्जेम्प्ट के लिए है, तो इनका कोई सैलरी से इनकम नहीं है, तो इसमें सब में आपको नो नो फिल कर देना है और उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और अगर इनका कोई सैलरी से इनकम है तो आप सैलरी में डाल सकते हो। इनकम ऑफ होम प्रॉपर्टी, अगर प्रॉपर्टी से मतलब रेंट वगैरह की इनकम है तो वो भी डाल सकते हो। तो ऐड करके मैं इसको जीरो कर देता हूँ, नहीं तो ये लेगा नहीं, इसमें रेड मार्क आ रहा है। ऐड करके आप इसको जीरो कर दो।
हट गया। उसके बाद इनकम ऑफ बिजनेस प्रोफेशन, ये इनकी इनकम है तो हम इसी पे जाएंगे, ऐड डिटेल पे क्लिक करेंगे। अब इसमें ये आ रहे हैं business professional and goods and carriage, इनकी इनकम एक तरह से प्रोफेशनल इनकम है तो हम प्रोफेशनल इनकम में जाएंगे। नेचर ऑफ में अपन इसमें डाल सकते हैं कि इनका ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग का काम है, ये डाल सकते हैं आप, या ई मित्रा शॉप भी डाल सकते हैं। और इसमें लास्ट में आपको अदर्स डाल सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में आप ऑनलाइन कंसल्टेंट भी डाल सकते हैं या आप फॉर्म फिलिंग भी डाल सकते हैं कि ये फॉर्म वगैरह फिल करते हैं। और इनका टोटल साल का टर्नओवर इन्होंने चार लाख दस हज़ार बताया था और इसमें फिफ्टी परसेंट इनका हम डाल देंगे। हो गया और ऐड पे क्लिक कर दिया। बस ये हमें दो ही चीज़ें भरनी है और उसके अलावा हमें कुछ भरने की ज़रूरत ही नहीं है। फोर्टी फोर ए डी ए में आ गया, देखो अपने आप सब कुछ ले लिया इन्होंने। और इसके अलावा कोई इनकम की देने की ज़रूरत नहीं है। इनकम ऑफ अदर सोर्सेस डाल सकते हैं, वो उसमें उन्होंने का जो टी डी एस कटा है उसके लिए ये इनकम हो सकती है। आप डालना चाहे तो इसको रहने देते हैं, नहीं तो इसको आपको हटा भी सकते हैं क्योंकि वो इनकम इसमें इंक्लूड है। और कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। और एग्जाम्पल कोई भी इनकम नहीं है तो इसको सब कुछ को हम ओके कर देंगे, कंफर्म कर देंगे। हो गया, तीन हो गया। डिडक्शन इनको कुछ भी नहीं लेना है तो हम इसको डायरेक्ट ही कंटिन्यू कर देंगे। यस, उसके बाद हम दोबारा कंफर्म कर देंगे। यस, टोटल लाइबिलिटी हो गया। और अब आएंगे हम टैक्स पेड पे, कंफर्म कर देंगे। यस, सब पे कंफर्म आ गया है। लेकिन अभी एक ऑप्शन इसके अंदर पेंडिंग है, वो इसमें असेस्ट वगैरह डालता है, उसके लिए एक ऑप्शन बच रहा है। तो एक बार मैं दोबारा देखता हूँ, हमने एक डिस्क्लोजर नहीं दिया है, ये रहा ऐड। तो इस डिटेल में हमें जीरो जीरो डाल देना है। अगर आप बुक मेंटेन नहीं कर रहे हो, अगर आपके पास कोई लोन है, अनसिक्योर लोन है तो आप डाल सकते हो। इसमें जो आपका बैंक का डेबिटर्स जीरो, हाँ बैलेंस ऑफ बैंक है, जो बैंक का बैलेंस है वो मैं आपको बता देता हूँ। वो बैलेंस है जो आप पॉइंटों में नहीं डालोगे, पॉइंटों में डालोगे तो एरर दिखाएगा। आप पॉइंटों में मत डालिए, वैसे डाल दीजिए। तो मैं इसमें डाल देता हूँ। जो आपकी सारी जितनी भी बैंक है उनका बैलेंस डाल सकते हो। और इसमें भी मैं आपको इसमें भी डालता हूँ पंद्रह हज़ार के। अगर आप जीरो डालना चाहें तो जीरो भी डाल सकते हो।
लेकिन मैं तो आपसे यही सलाह करूँगा जो एक्चुअल है वो ही डालिए। ओके, ये फिल हो गया और मैं इसमें कंफर्म कर देता हूँ। यस, अब हम चले जाएंगे प्रोसेस पर और रिटर्न का प्रीव्यू देखेंगे और इसमें नाम वगैरह आ गया, बस यहाँ पे एक टिक मार्क करेंगे और प्रोसेस प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे। और ये देख लीजिए, अगर आपकी इनकम 5 लाख से कम है तो आप खुद ही घर पे मोबाइल से भी भर सकते हैं अपनी ITR को बिल्कुल आसानी से। और अगर आपकी सैलरी से इनकम है तो आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, उसमें भी मैंने आपको मोबाइल से फाइल करना बताया हुआ है ITR को। आप आसानी से फाइल कर सकते हैं अगर आपकी इनकम 5 लाख से कम है तो। अगर 5 लाख से आपकी इनकम ज़्यादा है तो आपको फाइल करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप फाइल फिर भी कर सकते हैं लेकिन आपको कुछ टैक्सेस भरने पड़ेंगे अगर आप डिडक्शन नहीं लेंगे तो। उसके लिए भी मैं आपको जल्द ही वीडियो लाने वाला हूँ मोबाइल से कि आपकी अगर इनकम दस लाख, अ, पाँच लाख से ऊपर है तो आप उसको कैसे फाइल कर सकते हैं कम टैक्सेस पे करके। तो फ्रेंड्स, वैलिडेशन के लिए मैं भेजता हूँ इसको, वेरिफिकेशन के लिए। फ्रेंड्स देखिए, इसमें बहुत सारे इसने एरर बताए हैं, 8 एरर हैं वो फिल नहीं किए हैं। जस्ट थोड़ा सा इंटरनेट का प्रॉब्लम हो सकता है। यस, तो फ्रेंड्स जो एरर है मैंने उस पर क्लिक किया तो उसने मुझे बताया आपने ये डिटेल फिल नहीं करी है। मेरे पास बाहर ऑप्शन आया भी नहीं था। तो इसमें हमें ये डालना है कि डिडक्शन है किस, कौन से, आ, कितना डिडक्शन है और क्या इनकम है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस आप डाल सकते हो इसमें और इसको आप सेव कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि आप जो ये टीडीएस का पैसा है इसी फाइनेंशियल ईयर के अंदर वापस चाहते हो या इसको नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो। तो हम इसी फाइनेंशियल के लिए अंदर वापस चाहते हैं तो वो कंफर्म कर दिया, मॉडिफिकेशन में कंफर्म कर दिया। अब वापस जाता हूँ, अब ये फिर एरर बताएगा तो बताएगा कि कौन सा आपका फिल नहीं है। यस, अभी हमारे पास 3 एरर बच रहे हैं, पहले 6 थे अब 3 हैं। तो मैं वन बाई वन अपन क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये आपको डालना है हेड ऑफ इनकम, जेकर अगर आपका टीडीएस कटा है तो बस सेव कर देंगे।
और कंफर्म कर देंगे। हमने तीनों में डाल दिया, यही एरर हो सकता है, बाकी तो कुछ एरर है नहीं। फिर देखेंगे हम। फ्रेंड्स बहुत सारे ऑप्शन हैं, कुछ ना कुछ कॉलम छूट ही जाते हैं, लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि आप वहाँ से क्लिक करके डायरेक्ट उसी एरर पर आ जाएंगे जो आपने फिल नहीं किया है, उस पर आपको फिल कर देना है। वैलिडेशन सक्सेसफुली हो गया। उसके बाद प्रोसेस टू वेरिफिकेशन पे जाएगा, आपको ई वेरीफाई पे क्लिक करके प्रोसेस कर देना है। जो मैंने लास्ट ITR भरी थी उसमें भी मैंने आपको ई वेरीफाई करना बताया था। अगर आपको ई वेरीफाई करना नहीं आता तो आई बटन में मैंने वीडियो दिया हुआ है, उसमें जाके आप ई वेरीफाई करना सीख सकते हैं। और इसमें भी ई वेरीफाई में कुछ भी नहीं है, आपको यहाँ पे जो आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उससे कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई बैंक में अकाउंट है उसमें कोई मोबाइल नंबर लिंक है तो आप वहाँ से भी कर सकते हैं। दो ही प्रोसेस सबसे अच्छे हैं, उसके अलावा भी बहुत प्रोसेस हैं। जो मैंने वीडियो बनाया था पुराना वाला उसमें मैंने सब कुछ डिटेल से बताया था। तो अब मैं आप इस पर क्लिक कर दूंगा, तो जैसे ही इस पर क्लिक करूंगा तो ये एग्री करेगा कि आप आधार कार्ड का ओ टी पी जनरेट करना चाहते हो, तो मैं कहूँगा भाई करना चाहता हूँ। यहाँ आप ओ टी पी डाल देंगे, आपकी ITR फाइल हो जाएगी। देख लीजिए कितना आसानी से मैंने आपको ITR फिल करना बता दिया है और जो इनका 1440 रुपीज़ है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, जिससे उन लोग भी, वो लोग भी अपनी ITR खुद फाइल कर सके। ITR फाइल करना कुछ भी नहीं है, एक सिंपल सा फॉर्म है जिसको आप इस वीडियो की मदद से अपने मोबाइल से आसानी से फिल कर सकते हो। फ्रेंड्स मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ, तो तब तक के लिए बाय बाय।